नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आपने अपने जीवन में बस का सफ़र तो किया ही होगा, लेकिन अगर आप मुंबई में हैं और पुणे जाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप ये बस राइड ज़रूर करें और इसमें आपको क्या खास मिलेगा ये आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। आपको बता दें कि अगर आप मुंबई से पुणे जा रहे हैं तो mumbai pune expresway के द्वारा ही आप पुणे पहुंचेंगे और इस बस राइड का मज़ा आप बेहद उठा सकते हैं। आपको बता दें कि अगर आप मानसून सीजन में ये बस राइड कर रहे हैं तो फिर तो कहने ही क्या। आपको बता दें कि mumbai pune expresway भारत का पहला six lane access control expressway था और इसे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से बनाया गया था। आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि इसमें safety, traffic compound wall, fencing और दोनों तरफ हर प्रकार की सुरक्षा उपकरणों की मौजूदगी देखने को मिलती है। इस एक्सप्रेसवे पर पेट्रोल पंप, मोटल, ईटिंग और रिलैक्सिंग प्लेसेस, वर्कशॉप, हर प्रकार की फैसिलिटी उपलब्ध है। इस एक्सप्रेसवे पर क्रेन की फैसिलिटी हर एक किलोमीटर पर उपलब्ध है, जिससे कि अगर एक्सीडेंट हो तो आसानी से सारी चीज़ों को क्लियर किया जा सके। अंडरपास, ओवरपास और हर प्रकार के ब्रिजेस से खूबसूरती इतनी है कि आप बस देखते ही रह जाएंगे। इस एक्सप्रेसवे की खास बात यह है कि इस पर टू व्हीलर, थ्री व्हीलर और ट्रैक्टर टाइप व्हीकल अलाउड नहीं है। और एक बात कि इस एक्सप्रेसवे के आसपास रहने वाले गांव वालों के लिए हर 300 से 500 मीटर पर सबवेज बनाए गए हैं, जिससे कि वह एक्सप्रेसवे से परेशान ना हो। इस एक्सप्रेसवे के दोनों तरफ करीबन 7000 से भी ज़्यादा पेड़ लगाए गए हैं, इसलिए इस एक्सप्रेसवे की खूबसूरती देखते ही बनती है। अब बात करते हैं कि मुंबई से पुणे अगर आप बस से जा रहे हैं तो आपका किराया कितना लगेगा। आपको बता दें कि अगर आप मुंबई से पुणे बस से जा रहे हैं तो आपका किराया 300 से 400 रुपए के बीच में लगेगा, लेकिन अगर आप हाई क्वालिटी की लग्जीरियस बस लेते हैं तो उसमें आपको 700 से 1000 रुपए देने होंगे। मुंबई से पुणे पहुंचने में करीबन 3 से 3.5 घंटे का समय लगता है और इसके लिए आप बाय रोड, ट्रेन और फ्लाइट की सुविधा ले सकते हैं। लेकिन अगर आप मानसून सीजन में जा रहे हैं तो हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आप बाय रोड ही जाएं। इसमें आप ऐसे नज़ारे देखेंगे जो आपने कभी अपने जीवन में नहीं देखे होंगे। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।